NSC national saving certificate post office में क्या होता है, ये किस तरह की स्कीम है, एग्जैक्टली किसके लिए ये यूज़फुल है, आपको इस पर कितना interest मिलता है, ये कितने साल की स्कीम है, इसमें आपको टैक्स में क्या बेनिफिट मिलता है, ये सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम समझेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि NSC यानी national saving certificate scheme है क्या। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक स्कीम है जो कि Post Office के थ्रू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च की है। ये गवर्नमेंट ने 1989 या उन्नीस में ये लॉन्च की थी और इसका जो interest रेट है वो समय-समय पर बदलता रहता है, लेकिन ख़ास बात यह है कि जब आप एक बार इस स्कीम में एंटर कर जाते हैं तो आपका interest रेट आपके लिए लॉक हो जाता है। ये सेविंग स्कीम पाँच साल के लिए है, पाँच साल का लॉक इन है। और जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस समय NSC का Post Office में आपको सात दशमलव सात यानी सेवन पॉइंट सेवन परसेंट interest आपको अभी इस पे मिलता है। ये interest ध्यान रखें कि ये जो है कंपाउंड एनुअली होता है, यानी हर साल का ब्याज जो है वो साल के आखिर में जो है वो उसी में ही ऐड हो जाता है, यानी कंपाउंड होता जाता है और पाँच साल के अंत में ये आपको जो है वो दिया जाता है ब्याज समेत। अब इसको आप अगर पाँच साल से पहले बंद करना चाहते हैं तो क्या है वो मैं आगे बात करूंगा, लेकिन उससे पहले अभी हम दूसरी बात करते हैं, वो है कि इसके बेनिफिट क्या है और ये किसको जो है वो खरीदनी चाहिए। तो यदि आप ऐसे पर्सन हैं, आपको लगता है कि मेरे लिए लॉक इन होना बहुत ज़रूरी है, या अगर मेरा पैसा लॉक इन नहीं होता इन्वेस्टमेंट में तो जल्दी खर्च हो जाता है, इस तरह की कुछ समस्या हैं, तो ये स्कीम आपके लिए अच्छी हो सकती है। इसमें ब्याज का जो जो दर है अभी सात दशमलव सात, वो भी काफ़ी अच्छा है। और इसमें जो बेनिफिट्स हैं, एक तो है कि आपको under income tax section 80C के अंदर आपको टैक्स का बेनिफिट मिलता है, वो क्या मिलता है वो मैं आगे आपसे मैं बात करूंगा। दूसरी जो बात है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम है, तो ये आपको जो बैंक FD होती है उससे भी थोड़ी ज़्यादा सिक्योर आपके लिए ये चीज़ है। और तीसरी जो इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि ये NSC जो है ये काफ़ी ओपन है, मतलब काफ़ी पुराने समय से चल रहा है, तो बहुत सारी जगह आप इसको प्लेज करके या इसको गिरवी रख के आप इसके अगेंस्ट बड़ी आसानी से लोन उठा सकते हैं। तो ये इसके तीन बहुत ही अच्छे बेनिफिट्स हैं। तो यदि आपको इसमें अकाउंट खोलना है तो क्या करना चाहिए? पहली बात तो मैं बता दूं कि अकाउंट कौन खोल सकता है। कोई भी भारतीय व्यक्ति जो कि वयस्क हो यानी 18 साल से ऊपर का हो तो वो अकाउंट खोल सकता है। या आप अगर किसी छोटे बच्चे के लिए अकाउंट खोलना चाहते हैं तो एज ए माइनर आप उसके गार्डियन बन के भी आप उसके लिए अकाउंट खोल सकते हैं। इसमें सबसे कम से कम आपको एक हज़ार रुपये का NSC सर्टिफिकेट होता है, कम से कम एक हज़ार रुपये का आपको लेना पड़ता है। मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है, आप दस हज़ार लीजिए, लाख लीजिए, करोड़ लीजिए, अपर लिमिट कोई नहीं है। अब हम समझ लेते हैं कि इसका टैक्स ट्रीटमेंट कैसे है। तो जो लोग सैलरीड एम्प्लॉय हैं या कोई भी जो जो बिजनेस वगैरह करते हैं, वो जब अपना इनकम टैक्स भरते हैं तो उनको 80C के अंडर एक डिडक्शन मिलता है जो कि डेढ़ लाख रुपए तक है।
वो डिडक्शन चाहे आप ई एल एस एस के थ्रू ले लें, चाहे बैंक में पाँच साल की FD के अगेंस्ट ले लें, ई पी एफ है, पी एफ है, उनके थ्रू ले लें, तो ये NSC भी उसमें एक पार्ट है। यानी अगर आप एक साल में NSC खरीदते हैं तो अपर लिमिट यानी डेढ़ लाख रुपए तक आप section 80C के अंडर आप अपने इनकम टैक्स में डिडक्शन ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, हर साल आपको इसका interest मिलता है, लेकिन वो interest कंपाउंड होता जाता है। तो आपको पहले साल के ख़त्म होने पे, दूसरे साल के, तीसरे साल के और चौथे साल के ख़त्म होने पर आपको उस interest पे आपको टैक्स नहीं भरना है। आपको सिर्फ टैक्स भरना है जब पाँचवें साल में आपको आपका अमाउंट वापस मिलता है, तो आपको एक प्रिंसिपल अमाउंट मिलेगा और एक interest अमाउंट मिलेगा। तो जितना आपका interest अमाउंट है पाँचवें साल की आपकी इनकम में, आ, जो जिसे हम बोलते हैं इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, उस हेड में ये ऐड हो जाता है। और जिस साल में ये यानी पाँच साल के बाद जब आप इसे विड्रॉ करेंगे तो जितना आपका प्रॉफिट हुआ है यानी जितना आपको ब्याज मिला है उस पर आपको interest पे करना है। लेकिन ये जब आप खरीद रहे हैं उस समय आपको 80C में आपको एक लाख पचास हज़ार रुपये तक इसका बेनिफिट मिलता है। अब इसमें हम कमी की बात करें तो इसमें सबसे बड़ी जो कमी है वो है प्री क्लोजर जो है वो पॉसिबल नहीं है। प्री क्लोजर यानी प्री मैच्योर क्लोजर अगर आप करना चाहते हैं तो ये नॉर्मल कंडीशंस में आप बंद नहीं कर सकते हैं। ये एक तरह का पाँच साल का लॉक इन होता है और ये कुछ स्पेसिफिक केसेस में ही आपका जो है NSC आपको विड्रॉ किया जाता है। वो स्पेसिफिक केसेस क्या है वो मैं बता देता हूँ। सिर्फ तीन कंडीशन में ये जो है आपका NSC विड्रॉ किया जाता है किसी भी पर्सन का। पहली बात तो जिसके नाम पे आ, ये NSC है उस पर्सन की मृत्यु हो गई है तो उसने जिसको भी नॉमिनी बनाया है उसको ये अमाउंट जो है वो दे दिया जाएगा, उसके नाम पे ये ट्रांसफ़र हो जाएगा। पहला केस ये है। दूसरा केस है कि अगर आपने इसको कहीं प्लेज किया है, आपने कहीं बैंक में प्लेज करके लोन लिया है या एनबीएफसी के पास प्लेज करके लोन लिया है, प्लेज मतलब होता है गिरवी रखना, तो गिरवी रख के लोन लिया है और वहाँ से जब रिक्वायरमेंट आती है, मान लीजिए आपने वो लोन नहीं भरा और लोन पे डिफ़ॉल्ट कर दिया, तब वो आपका जो है ये NSC ब्रेक किया जा सकता है। ये दूसरी कंडीशन है। और तीसरी कंडीशन है किसी भी वजह से अगर कोर्ट ऑर्डर करता है, आपने कुछ इलीगल काम किया है और आपका पैसा भरने को नहीं है या कोई भी सिचुएशन है, इसमें यदि कोर्ट Post Office को ऑर्डर करता है तो आपका NSC ब्रेक किया जाता है। तो ये सिर्फ तीन कंडीशन है, एक जो है मृत्यु के मामले में, एक कोर्ट के ऑर्डर से, और तीसरा जो आपने प्लेज किया हुआ हो तो आपका प्लेज अगर इन्वोक किया जाता है यानी आपने गिरवी रखा है और वो अगर इसको इन्वोक करते हैं तो वहाँ पे भी ये ब्रेक किया सकता है। तो ये हो गई बात NSC की। अगर आपको अब ये खरीदना है तो कैसे ये खरीदने के लिए, मतलब पुराने ज़माने में एक्चुअली ये NSC यानी सी यानी सर्टिफिकेट, मतलब पहले एक्चुअली NSC का सर्टिफिकेट मिलता था। आप हज़ार रुपये का लें, दस हज़ार का लें, एक लाख का लें, तो ऐसे अलग अलग अमाउंट के सर्टिफिकेट होते थे और वो सर्टिफिकेट हार्ड कॉपी दी जाती थी। आजकल हार्ड कॉपी नहीं होती है, आजकल सॉफ्ट कॉपी होती है। आप Post Office में जाके भी इसे खरीद सकते हैं और आपको ये ऑनलाइन खरीदने का भी ऑप्शन मिलता है।
तो जो भी लोग पाँच साल के लॉक इन के लिए अपना पैसा सात दशमलव सात परसेंट ब्याज पे लॉक करना चाहते हैं तो ये स्कीम में वो इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये काफ़ी सेफ स्कीम है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम है, बैंक की FD से भी ज़्यादा सेफ है। तो दैट इज़ इट दोस्तों, आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल रहा हो। अगर हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्स अप देना। Thank you, bye bye.